बदल गया पाकिस्तान और इंग्लेंड के बीच होने वाले पहले टेस्ट मुकाबले का समय आज इतने बज़े से इस चैनल पर सुरू होगा पाकिस्तान और इंग्लेंड के बीच पहला टेस्ट मुकाबला जिया दोस्तों आखिरकार समय में हुआ है कितना बड़ा बदलाओ स चांते हैं कि पहले test match में पाकसान के team England को हरा दे तो इस वीडियो को दिल से 1 लाइक कर दिजे शाहती चैनल, सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले तो चलीए वीडियो को सुरू करते हैं इंग्लैंड के टीम 17 साल के बाद पाकिसान के धर्ती पर टेस्ट सिरिज खेलने आई है पिछली बार 2005 में इंग्लैंड ने पाकिसान के दौरे पर टेस्ट सिरिज खेली थी जिसमें पाकिसान के टीम ने टेस्ट सिरिज को 2-0 से अपने नाम किया था वहीं बता दे कि साल 2000 में पाकिस्तान के दौरे पर इंग्लेंड ने टेस्ट सिरीज जीतने का कमाल किया था साल 2000 में पाकिस्तान में खेले गए टेस्ट सिरीज में इंग्लेंड को 1-0 से जीत मिली थी उस दौरान इंग्लेंड के कप्तान नासिर हुसेन थे इस बार इंग्लैंड की टीम पाकिसान में टेस्ट सिरीच खेलने आई है तो इंग्लैंड की कप्तानी बेन इस्टोक्स के पास है अब यह देखना दिल्चस्प होगा कि इस बार पाकिसान की धर्ती पर इंग्लैंड की टीम टेस्ट सिरीच जीत पाई गिया नहीं पाकिसान और इंग्लेंड के बीच तीन टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जाएगी सीरीज का पहला टेस्ट मैच एक दिसंबर से राउल पिंडी में खेला जाएगा वहीं सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच 9 से 13 दिसंबर के बीच मुल्तान में होगा इसके अलावा सीरीज का आखरी टेस्ट मैच 17 से 21 दिसंबर के बीच कराची में होगा पाकिस्तान और इंगलैंड के बीच टेस्ट सीरीज का लाइब टेलिकाश टीवी पर सोनी स्पोर्स नेटवर्क पर किया जाएगा भारत में क्रिकेट फैंस पाकिस्तान और इंगलैंड के बीच टेस्ट सीरीज का लोप्त सोनी लिब एप के जरिये भी ले सकते हैं टेस्ट मैच भारतिय समय अनुसार सुबत 10 बजे सुरू होता हुआ नजराएगा तो दोस्तों आपके मुताबिक पहले टेस्ट मैच में क्या पाकिस्तान के टेम इंगलैंड को हरा पाए गया नहीं आप अपनी राए हमें नीचे कमेंट करकर जरूर बताएं अपना बहुमुले समय देने के लिए धन्यवाद